Diwali DIY part seven में मैं आपका welcome करती हूँ एक प्यारे से wall hanging के साथ। तो चलो decor बनाना स्टार्ट करते हैं। एंड तक ज़रूर बने रहना क्योंकि बहुत ही अमेजिंग और बहुत ईजी तरीके से बनने वाला है सच में। तो यहाँ पे मैंने एक कार्डबोर्ड ले लिया है। कार्डबोर्ड के ऊपर लीफ जैसे जो शेप है वो मैंने ड्रॉ कर दिया और फिर पेन नाइफ की हेल्प से उसे काट दिया। आप चाहो तो कटर या सीजर की हेल्प से भी कर सकते हो, बट सीजर से इतना प्रॉपर नहीं कटता है। बट पेन नाइफ से आप जब करोगे तो प्लीज़ ध्यान से करना क्योंकि ये बहुत नुकीला होता है तो कहीं पे भी आपको लग भी सकता है। This is dangerous, इसलिए संभल के काम करना। और उसके बाद लीफ बनाने के बाद ये लीफ मैंने दस बनाई है क्योंकि मैं यहाँ पे दो wall hanging बना रही हूँ। उसके बाद छोटा सा सर्कल ड्रॉ कर लेना है, तो मैंने स्टेंसिल की हेल्प से सर्कल ड्रॉ कर लिया। आपके पास स्टेंसिल नहीं है तो आप राउंडर की हेल्प से भी सर्कल ड्रॉ करके उसको भी मैंने पेन नाइफ से कट कर दिया और साइड कर दिया। ये मैं दो हैंगिंग बनाऊँगी तो मुझे इसमें सिर्फ दो राउंड वाले लगेंगे, इसलिए आप पूरा वीडियो पहले देख लो उसके बाद बनाइए, क्योंकि मैंने एक्स्ट्रा चीज़ें भी बना ली थी थोड़ी सी। तो ये देखो अब हम पेंट कर लेते हैं जल्दी से। तो यहाँ पे मैंने वाइट एक्रेलिक कलर लिया है, तो सबसे पहले एक्रेलिक कलर कर लेते हैं। वाइट कलर करने के ऊपर ना फिर जो भी हम कलर करते हैं ना तो बहुत ही प्यारा कलर उठ के आता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे वाइट एक्रेलिक कलर यूज़ किया है। और ये देखो ये मेरा वाइट कलर ख़त्म हो गया था तो मैंने इसमें थोड़ा वाइट और थोड़ा सा हल्का रेड जो है वो मिक्स कर दिया था। तो ये देखो पिंकिश कलर हो गया और कितना प्यारा, मैंने जितना लाइट हो सकता था उतना लाइट आपको पहले कर लेना है। और ये देखो सब पे मैंने वाइट के ऊपर कर लिया और एक्रेलिक कलर जो वाइट कलर हमने किया ना वो पूरा सूख जाएगा उसके बाद ये करना है, अदरवाइज़ वाइट में ये सब मिक्स हो जाएगा। उसके बाद जब ये वाला भी सूख जाए फिर हमको थोड़ा सा डार्क पिंक करना है। अब मुझसे इतना डार्क पिंक तो हो नहीं रहा था, तो मैंने जो नॉर्मल पोस्टर कलर होता है ना वो लिया, पैलेट में थोड़ा पानी लिया और उसके ऊपर थोड़ा सा पिंक कलर लिया मैंने ये पैलेट में से, मतलब पोस्टर कलर वाटर कलर ये लिया और इस तरीके से इसको शेड दे दिया। मतलब ये देखो टेढ़ा ब्रश थोड़ा करोगे तो ऐसे शेडेड हो जाएगा तो काफ़ी सुंदर लगेगा। तो ऐसे करके हमें सबको कलर कर लेना है तो और बहुत ही प्यारा लगेगा, अमेजिंग लगेगा। लास्ट में आप देखना आपको मज़ा आ जाएगा। और प्लीज़ जब तक मैं कलर कर रही हूँ तब तक लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दो यार, इतने एफर्ट्स लगाती हूँ, डेली DIY लेके आती हूँ, फिर भी आप सपोर्ट नहीं करते हो। तो ये देखो यहाँ पे मैंने सब कर लिया और अब ये लीफ की बारी है। तो लीफ मुझे ग्रीन कलर की चाहिए थी, ये लास्ट DIY में मैंने ऐसी लीफ बनाई थी, तो ये टेक्सचर कैसा है वो आपको लास्ट वीडियो देखना पड़ेगा। और उसके बाद ये मेटालिक कलर जो है ये मैंने उठा लिया है, गोल्डन मेटालिक कलर, और इससे मैंने राउंड में कर दिया। तो ग्रीन कलर जो था वो भी मैंने पोस्टर कलर किया था। और ये देखो ये वाला भी हम कर लेते हैं। तो हमको तीन चीज़ों पे कलर करना है और we are done with this. तो हमने सब पे कलर कर दिया। अब हम कुछ इस तरीके से इसका शेप बनाएंगे, मतलब अब हमको चिपकाने का काम करना है। तो यहाँ पर मैंने फेविकॉल लिया और सबको ऐसे चिपका लिया। आप इंस्टेंट के लिए ग्लू गन स्टिक भी यूज़ कर सकते हो, बट अगर यूज़ करो तो प्लीज़ बी केयरफुल। और इस तरीके से मैंने सबको बहुत अच्छे से चिपका लिया। अब जो लीफ है वो बहुत बड़ी थी, मैं जैसे कि मैंने बताया कि पहले वाले डीआईवाई में थी, तो मैंने इसको थोड़ा कट कर दिया और थोड़ा छोटा साइज़ कर दिया। और ये देखो इस तरीके से सबको मैंने चिपका दिया बहुत ही अच्छे से। और हमारा जो लोटस है या लोटस है वो रेडी है। तो दूसरा वाला भी मैं इस तरीके से चिपका लेती हूँ। और देखो I hope आपको मेरे डी I wise देखने में मज़ा आता होगा। और अगर अब तक नहीं है और आप नए हो तो प्लीज़ पहले जाके देखो, बहुत अच्छे अच्छे और बहुत सारे आपको डी I wise मिलेंगे। तो ये देखो ये दूसरा भी रेडी हो गया है। तो चलो अब हम टेसल बना लेते हैं। तो टेसल इसको बोलते हैं, मैंने यहाँ पे वुलन लिया है, तो अगर आपके पास सिल्क थ्रेड या नॉर्मल थ्रेड भी है उससे भी टेसल बन सकता है। तो सिर्फ एक कार्डबोर्ड या कुछ स्केल ले लेना है, उसके ऊपर ऐसे राउंड एंड राउंड करना है, फिर अच्छे से मतलब बारह तेरह बार उसको ऐसे घुमा लेना है, काट देना है। फिर थोड़ा सा थ्रेड का टुकड़ा उठा के इसको इस तरीके से गठान बांध लेनी है अच्छे से, एक दो तीन बार गठान बांध के फिर जो एक्स्ट्रा का धागा है वो हमको सीज़र से कट कर लेना है कुछ इस तरीके से। और फिर हम इसको कार्डबोर्ड से बाहर निकालेंगे। फिर एक और टुकड़ा लेना है थ्रेड का और इसको थोड़ा ऊपर से ऐसे बांध देना है। तो ये टेसल है, टेसल बनाना भी बहुत ईजी है, अगर आप ट्राई करोगे तो आपसे ज़रूर बनेगा। और ये देखो इस तरीके से बांध लेना है। बांधने के बाद जो एक्स्ट्रा थ्रेड है ना वो आपको काटते जानी है। और फाइनली जब सब बन जाएगा तो नीचे से हम ये सब काट लेंगे और इसको थोड़ा कोम कर लेंगे ताकि टेसल अच्छा दिखे। उसके बाद मैंने गोल्डन लेस ले लिया है। गोल्डन लेस लेने के बाद मैंने इसको बांध दिया है अच्छे से और थोड़ा सा लंबा लेस मैं काट लूँगी क्योंकि इसके ऊपर ही मुझे चीज़ें चिपकानी है। तो यहाँ पे मैंने इतना कुछ तो नहीं किया है, सिर्फ कलरिंग एंड ऑल किया है, बट हैंग करूँगी ना तो देखना कितना खूबसूरत सा लगता है। तो ये देखो यहाँ पे मैंने इस तरीके से हैंग करना है। आपको समझ में नहीं आएगा क्योंकि कार्डबोर्ड एक के ऊपर एक हमने लगाया है ना सारे। आपको क्या करना है, पीछे ले लेना है और लेस जो है उसको कुछ इस टाइप से लगा लेना है जैसे कि मैंने आपको दिखाया, तो उससे अच्छे से चिपक जाएगा। और मेरे पास एक जो गोल वाला है ये मैंने तीन चार कलर किए थे तो मैंने इस तरीके से पेस्ट कर दिया और छोटा सा मिरर लगा दिया राउंड वाला। तो ये देखो कितना प्यारा सा लग रहा है। और ऊपर भी मैंने थोड़ा मिरर चिपका दिया। आपके पास मिरर नहीं है तो नॉर्मल भी बहुत ही सुंदर लगेगा। और ये वाले डी I wise आपने देखे कि नहीं देखे ज़रूर बताना। ये तीसरा Wall hanging है। तो चलो जल्दी से लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो ताकि हम मिल सके नेक्स्ट वीडियोस में।